नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel rewantraj mathematics में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं रीट शिक्षक भर्ती के लिए संस्कृत के मॉडल टेस्ट पेपर के बारे में। ये आज ही अपना तीसरा मॉडल टेस्ट पेपर है। इससे पहले के मॉडल टेस्ट पेपर यदि आपने नहीं दिए हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा और चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर आप reet 2021 test के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ से सारे टेस्ट जितने भी हुए वो भी दे सकते हैं। और दोस्तों 30 क्वेश्चन है, 30 में से आपके कितने सही होते हैं आपको लास्ट में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी बताना है। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। इससे पहले यदि आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों इकसठ से नब्बे तक ये तीस क्वेश्चन है। शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन की। इकसठ नंबर क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे है। संस्कृत शिक्षण से प्रमुख समस्या का विकल्प आपके हैं अशिक्षा, दोषपूर्ण शिक्षा पद्धति, संसाधनानाम और चौथा है भेदभावपूर्ण शिक्षणम। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या रहेगा अब आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें। प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर इकसठ का विकल्प नंबर दो सही रहेगा, दोषपूर्ण शिक्षा पद्धति दूसरा विकल्प सही है। अगला क्वेश्चन है बासठ नंबर, सूक्ष्म शिक्षण से भारत देश प्रयोग कदा अभवत, यानी सूक्ष्म शिक्षण का भारत देश में प्रयोग कब हुआ ये बताना है आपको। आपके सामने विकल्प हैं उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ अड़सठ या दो हज़ार एक। तो प्यारे साथियों इसका विकल्प नंबर एक सही रहेगा, उन्नीस सौ सत्तर में हुआ था, पहला विकल्प बिल्कुल सही है। तिरसठ नंबर क्वेश्चन है, निम्नेषु पाठशालाया कार्यक्रम अस्ति। विकल्प हैं पाठ्य पुस्तक निर्माण है, पाठ्यक्रम निर्धारणम, पाठ्य पुस्तकानाम अध्यापनम, पाठ्य पुस्तकानाम विषय ज्ञान प्रदानम। तो प्यारे साथियों इसका सही आंसर क्या रहेगा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। प्रश्न नंबर तिरसठ का सही विकल्प रहेगा तीसरा, पाठ्य पुस्तकानाम अध्यापनम, तीसरा विकल्प बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है चौसठ नंबर, उद्देश्यानाम वर्गीकरण से प्रथम विचारक आसित। उद्देश्यों का वर्गीकरण सबसे पहले किसने किया? ऑप्शन है आपके ब्लूम महोदय, कॉलर महोदय, एचिसन महोदय या सर्वे। तो दोस्तों इसका सही विकल्प रहेगा पहला, ब्लूम, बी एस ब्लूम ने पहले वर्गीकरण किया था, पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला है बाल गीत है पाठ शिक्षण से उपयुक्त विधि रस्ती। बाल गीत के लिए उपयुक्त विधि कौन सी है? विकल्प हैं खंडान्वय विधि, दंडान्वय विधि, गीत अभिनय या भाषा अनुवाद। तो दोस्तों आप सभी को पता है प्राथमिक स्तर पर बाल गीत की सबसे उपयुक्त विधि कौन सी है, आप कमेंट करके बताएं। 65 का राइट आंसर क्या रहेगा? प्रश्न नंबर रहेगा चौथा सही, गीत अभिनय विधि। ठीक है, तीसरा सॉरी तीसरा विकल्प बिल्कुल सही रहेगा इसका, गीत अभिनय का। अगला है केचन अध्यापकाः संस्कृत माध्यमे न पाठयन्ति तंत्र कारणम।
पहला विकल्प है आत्मविश्वासाय अभावे, सामर्थ्याय अभावे, दुराग्रह या छात्रेषु ग्रहण योग्यता अभावे। तो छियासठ नंबर का कौन सा सही विकल्प रहेगा आप बताएं। दोस्तों इसका सही विकल्प रहेगा पहला ऑप्शन आत्मविश्वास अभावे, पहला विकल्प सही है। अगला है वर्धा शिक्षा योजना क्रेन केन प्रतिपादित? Mahatma Gandhi, Rousseau, R N Thakur या विनोबा भावे। ये आपके ऑप्शन हैं। सड़सठ नंबर का राइट आंसर रहेगा महात्मा गांधी महोदय, पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला प्रश्न है अड़सठ नंबर, एनसीईआरटी इत्यस्य स्थापनं कदा अभवत्, यानी एनसीईआरटी की स्थापना कब हुई? विकल्प है उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ तिहत्तर या उन्नीस सौ अड़तीस। तो जो अड़सठ नंबर क्वेश्चन है इसका सही विकल्प पहला रहेगा, उन्नीस सौ इकसठ में एनसीईआरटी की स्थापना हुई थी, पहला विकल्प बिल्कुल सही है। अगला है उनसत्तर नंबर प्रश्न, समानार्थक शब्दानाम प्रयोगे क्रियते, यानी समानार्थक शब्दों का प्रयोग किसमें किया जाता है? तथ्य अनुवादे, छाया अनुवादे, अक्षर अनुवादे या सर्वे अपि। तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें राइट आंसर क्या रहेगा। बिल्कुल प्रश्न नंबर उनसत्तर का राइट आंसर तीसरा ऑप्शन रहेगा, अक्षरश अनुवादे, तीसरा विकल्प बिल्कुल सही है। सत्तर नंबर प्रश्न है, अध्यापका कीदृशान छात्राणां छात्राणां अभिलयन्ति। विकल्प है ये स्वयं शांता भवन्ति, ये शिक्षा विषय विचारं कुर्वन्ति, ये ताम स्तुवन्ति, चौथा है ये मत अतिरिक्तया पठन्ति। तो प्यारे साथियों सत्तर नंबर जो प्रश्न है उसका सही विकल्प रहेगा आपके ऑप्शन नंबर चार, ठीक है, चौथा विकल्प बिल्कुल सही रहेगा। अगला है इकहत्तर नंबर, अधुना सर्वमपि शिक्षणम एवं स्यात्, छात्र केंद्रितम, पाठ्यपुस्तकम केंद्रितम, परीक्षा केंद्रितम या अध्यापक केंद्रितम। तो जल्दी से बताएं इसका करेक्ट आंसर क्या रहेगा। इकहत्तर नंबर प्रश्न का सही विकल्प पहला ऑप्शन रहेगा, छात्र केंद्रित शिक्षण होता है अभी वर्तमान समय में, बाल केंद्रित शिक्षा है, पहला विकल्प सही रहेगा। अगला है द्विभाषात्मक प्रविधि आवश्यकम वर्तते, द्विभाषात्मक जो विधि है किसमें प्रयोग की जाती है? अनुवाद शिक्षण है, व्याकरण शिक्षण है, पद्य शिक्षण है या गद्य शिक्षण है। तो 72 नंबर जो है उसका सही विकल्प पहला ऑप्शन रहेगा अनुवाद शिक्षण है, पहला विकल्प बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है मौन वाचन कति प्रकारा, मौन वाचन कितने प्रकार का होता है? एक, दो, त्रिय या चत्वारि। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो प्यारे साथियों मौन वाचन जो है वह तीन प्रकार का होता है, त्रिय यहाँ पर तीसरा विकल्प सही रहेगा।
अगला है चौथा नंबर, व्याकरण शिक्षण से सर्व सर्वाधिका उपयुक्त विधि मन्यते, यानी व्याकरण शिक्षण की सबसे उपयुक्त विधि कौन सी है? विकल्प है पाठ्य पुस्तक विधि, अनुवाद विधि, आगमन निगमन विधि या मौखिक विधि। तो दोस्तों व्याकरण शिक्षण की जो सर्वश्रेष्ठ विधि है वह है आगमन निगमन विधि। तीसरा विकल्प बिल्कुल सही रहेगा। दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, आदर्श वाचन से प्रयोजनम अस्ति। आदर्श वाचन का उद्देश्य क्या है? श्रुत लेखनम, उच्चारण शिक्षणम, त्रुटि संशोधनम या काठिन्य निवारणम। तो पिचहत्तर नंबर का सही विकल्प कौन सा रहेगा? आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। प्रश्न नंबर पिचहत्तर का सही उत्तर रहेगा दूसरा विकल्प उच्चारण शिक्षणम। ठीक है, दूसरा विकल्प सही है। अगला प्रश्न है, ते वर्गस्य उच्चारण स्थानम भवन्ति नासिका, मूर्धा, कंठ या दंता। ये प्रश्न बहुत ही अच्छा उच्चारण स्थान से है, तो आप कमेंट करें राइट आंसर क्या रहेगा। प्यारे साथियों छिहत्तर नंबर का राइट आंसर दंता रहेगा। ऋतु लसा नाम दंता, आपको सूत्र याद होगा। चौथा विकल्प बिल्कुल सही है। आगे आपको पद्यांश पढ़ करके सतहत्तर से तिरासी तक के आंसर करेक्ट करने हैं। सतहत्तर नंबर प्रश्न है, ये पद्यांश आपको दिखाई दे रहा है, आप इसको ध्यानपूर्वक पढ़ लें पहले। सतहत्तर नंबर प्रश्न है, इंदुमती का विशेषण है रात्रि, विवर्ण भाव, पतिमवराया, नरेंद्र मार्गाट। सतहत्तर नंबर प्रश्न आपके सामने अंकित है, आप बताएं राइट आंसर क्या रहेगा। सतहत्तर नंबर का करेक्ट आंसर रहेगा तीसरा विकल्प पतिमवरा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखें, संचारिणी दीप शिखा इस पद के द्वारा किसकी ओर संकेत किया गया है? विकल्प है नरेंद्र, इंदुमती, अज या रात्रि। तो अठहत्तर नंबर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या रहेगा, आप बताने का प्रयास करें। प्यारे साथियों अठहत्तर नंबर जो प्रश्न आपको दिखाई दे रहा है इसका सही विकल्प रहेगा Indumati, option number दो करेक्ट आंसर रहेगा अठहत्तर का। ठीक है, सेवेंटी नाइन नंबर आ चुका है, नरेंद्र मार्गाट से किसकी तुलना की गई है? रात्रि की, राजाओं की, दीपक की या अन्य की? तो सेवेंटी नाइन नंबर का करेक्ट आंसर क्या रहेगा, अब आप कमेंट करें दोस्तों। मैं आपको वापस दिखा देता हूं, पद्यांश ये रहा। प्यारे साथियों सेवेंटी नाइन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वह रहेगा आपके दूसरा विकल्प राजाओं की। ठीक है, अगला है अस्सी नंबर, विवर्ण भाव का संबंध किससे है? राजाओं से, पतिवरा से, दीपशिखा से या राजमार्ग से? अस्सी नंबर प्रश्न का सही विकल्प क्या होगा? तो दोस्तों अस्सी का सही विकल्प पहला ऑप्शन रहेगा आपका। ठीक है, अस्सी में कौन सा रहेगा? पहला सही रहेगा। इक्यासी नंबर आ चुका है, इंदुमती की तुलना संचारिणी दीपशिखा से की गई है क्योंकि इंदुमती ठीक है, विकल्प है इंदुमती का आचरण सभ्य है, इंदुमती वरमाला लेकर खड़ी है, चारण का काम करती है या चल रही है। इक्यासी नंबर प्रश्न जो है उसका सही आंसर रहेगा विकल्प नंबर चार, चल रही है। ठीक है, चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। बयासी नंबर आपके प्रश्न है कि प्रस्तुत पद किस ग्रंथ में संकलित है? रघुवंश, कुमार संभव, मेघदूत या कठोपनिषद। ठीक है, तो बयासी नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और कितने लोग इसका सही उत्तर देते हैं ये देखना है। बयासी नंबर का प्यारे मित्रों पहला विकल्प सही रहेगा रघुवंश। ठीक है, अगला प्रश्न है प्रस्तुत पद्य में कौन सा छंद है? विकल्प है उपजाति, उपेंद्र वज्रा, इंद्र वज्रा या वंशस्थ। तो मैं आपको वापस दिखा देता हूँ पद्यांश, ये रहा पद्यांश आपका, आप इसमें वर्ण गिन सकते हैं और छंद का पता लगाएं ताकि हम क्वेश्चन का आंसर सही करें। चलिए आपने देख लिया होगा। तो प्रश्न था आपका कौन सा, तिरासी नंबर। तो इसमें प्यारे साथियों कौन सा छंद लगा आपको? करेक्ट आंसर रहेगा पहला ऑप्शन उपजाति छंद है इसमें दोस्तों। ठीक है, जिसमें पहला वर्ण जो है लघु और गुरु दोनों यानी इंद्र वज्रा और उपेंद्र वज्रा का मिश्रित छंद होता है उपजाति। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है आपके गद्यांश आपके सामने अंकित है चौरासी से नब्बे तक अब आपको गद्यांश में से पढ़कर आंसर देने हैं। तो ये गद्यांश आपके सामने अंकित है। पहला क्वेश्चन क्या है, श्रुति नामाश्यम का प्रतिपाद्यन्ति। तो आप इसका आंसर ढूंढें गद्यांश में से और बताएं क्या करेक्ट आंसर रहेगा। 84 नंबर आपके सामने मैं बोल रहा हूं, श्रुति नामाश्यम का प्रतिपाद्यन्ति। तो प्यारे साथियों इसका करेक्ट आंसर रहेगा क्या, दूसरा विकल्प स्मृत्य। ठीक है, दूसरा विकल्प आपका बिल्कुल सही रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, यद्यपि इत्यत्र संधि विच्छेद के, यद्यपि यद्यपि का संधि विच्छेद क्या होगा? चार विकल्प आपके सामने अंकित हैं, आप ध्यानपूर्वक इनको पढ़ें और राइट आंसर क्या रहेगा अब आप कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों 85 का जो करेक्ट आंसर है वो रहेगा तीसरा विकल्प यदि प्लस अपि। ठीक है, यद्यपि क्या क्या बनेगा, यदि प्लस अपि, तीसरा विकल्प सही रहेगा। अगला है चतस्र इत्यस्य पदस्य पुल्लिंग रूपम भवेत्। पुल्लिंग रूप क्या होगा इसका, चत्वारि, चतुर, चतस्त्र या चत्वार है। तो 86 नंबर आपके सामने अंकित है, जल्दी से बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या रहेगा। और दोस्तों 30 में से आपके कितने सही होते हैं ये भी बताना है। संस्कृत का संपूर्ण syllabus का क्रैश कोर्स जो है पाँच से सात दिन में उसका पाँच से छः घंटे का एक साथ ही वीडियो आपको मिलने वाला है, निश्चित रूप से आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। 86 का जो करेक्ट आंसर रहेगा चौथा ऑप्शन चत्वार है। ठीक है, अगला प्रश्न है आपका स्तः इति पदम लंग लकारे परिवर्त्यत।
इसको लंग लकार में बदलना है, कौन सा रूप बनेगा? ऑप्शन है आशित, आस्ताम, आसन या आस्तम। तो 87 का जो दोस्तों करेक्ट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? दूसरा विकल्प रहेगा आस्ताम। ठीक है, आगे बढ़ते हैं 88 की तरफ। 88 नंबर है स्मृति इत्यत्र क प्रत्यय। स्मृति में कौन सा प्रत्यय है? कतिन, ती, तिप, कत। तो दोस्तों आप आराम से छांट सकते हैं इसको। 88 का करेक्ट आंसर क्या रहेगा अब आपको बताना है। तो मित्रों 88 का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो कितन प्रत्यय है, पहला विकल्प आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला है कति स्मृत्य प्रसिद्धा संति, द्वो, त्रिये, द्वयम या द्वे। इसके लिए मैं आपको बता देता हूं कति स्मृत्य प्रसिद्धम। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लाइन लिखी हुई है, अब आप इसका आंसर टिक कर सकते हैं। तो 89 का जो करेक्ट आंसर है वो रहेगा आपका विकल्प नंबर चार द्वे। ठीक है, चौथा विकल्प आपका करेक्ट आंसर रहेगा। आज के इस MODEL PAPER का अंतिम प्रश्न आपके सामने दोस्तों आ चुका है। स्मृति इत्यस्मिन् पदे का विभक्ति किम वचनम चे, कौन सी विभक्ति है और कौन सा वचन है? पहला विकल्प है प्रथमा एक वचनम, दूसरा है द्वितीय एक वचनम, तीसरा है प्रथमा द्विवचनम या द्वितीय बहुवचनम। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा वो रहेगा पहला विकल्प प्रथमा एक वचनम का रूप है, ये पहला विकल्प बिल्कुल सही है। तो मेरे दोस्तों ये थे आज के तीस क्वेश्चन और तीस में से आपके कितने सही हुए आप ईमानदारी से कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। MODEL PAPER आपकी किस प्रकार से मदद कर रहे हैं आपका अपना आकलन करने में, ये भी कमेंट बॉक्स में बताएं। तो दोस्तों मिलते हैं कल एक लेटेस्ट नए MODEL PAPER के साथ में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।